अस्सलाम वालेकुम। चैप्टर नंबर हमारा 10 चल रहा है, जो कि properties of matter है। और आज इस लेक्चर के अंदर हम लोग एक लॉ को डिस्कस करने वाले हैं जो कि hooke's law है। और hooke's law के बाद इसी hooke's law से रिलेटेड एक कांस्टेंट है जो कि YOUNG'S MUDULUS of elasticity कहलाता है। इस कांस्टेंट को भी हम इसी वीडियो के अंदर, इसी लेक्चर के अंदर जो है वो डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं hooke's law से। और hooke's law के मुताबिक it states in other words Hooke's law strain. तो ये हमारे पास जो है वो hooke's law है, जो कि एक इंग्लिश फिजिसिस्ट और केमिस्ट जिनका नाम रॉबर्ट हुक था, उन्होंने पेश किया था। और जो ईयर था जिसके अंदर ये लॉ पेश किया गया था वो 1678 था, जिनके नाम के ऊपर जो है इस लॉ को रखा गया है hooke's law. और ये हमें क्या बताता है या फिर इसकी स्टेटमेंट क्या है कि for an any elastic body, कोई भी इलास्टिक बॉडी हो उसके लिए stress is directly proportional to strain. यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है वो आ, इसकी स्टेटमेंट है छोटी सी कि स्ट्रेस जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है स्ट्रेन के। कंडीशन ये है कि जो बॉडी है वो इलास्टिक होनी चाहिए, उसके अंदर इलास्टिसिटी की प्रॉपर्टी जो है वो मौजूद होनी चाहिए। और with in the elastic limit, जो कि आगे हमें उन्होंने मज़ीद क्लियर करके बताया हुआ है कि इन अदर वर्ड्स, दूसरे लफ्ज़ों के अंदर under the elastic limit, elastic limit के अंदर अंदर, मतलब इलास्टिक लिमिट से बाहर नहीं जाना चाहिए, बल्कि इलास्टिक लिमिट के अंदर अंदर जो भी डिफॉर्मेशन आएगी मटेरियल के अंदर आ, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी कि जितनी उसके ऊपर फोर्स लगाई जा रही है। जो डिफॉर्मेशन बॉडी के अंदर आएगी इलास्टिक लिमिट के अंदर अंदर वो प्रोपोर्शनल होगी, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी आ, जो फोर्स उसके ऊपर अप्लाई की जा रही है उस डिफॉर्मेशन को लेके आने के लिए। तो जो मटेरियल है हम बोलेंगे कि ये hooke's law को ओबे कर रहा है या फिर ये hooke's law है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब क्या है, ये मैथमेटिकली भी नीचे जो है वो लिखा हुआ है। इसी लॉ को, इस पूरे लॉ को मैथमेटिकली एक लाइन के अंदर, एक जो है वो हमने स्टेप के अंदर जो है बताया हुआ है कि stress is directly proportional to strain. और अगर प्रोपोर्शनल या फिर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब अगर देखें हम, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब ये है कि स्ट्रेस जितना ज़्यादा बढ़ाएंगे, स्ट्रेस की वैल्यू को हम लोग जितना ज़्यादा करेंगे, उतना ही ज़्यादा स्ट्रेन किसी बॉडी के अंदर प्रोड्यूस होगा। स्ट्रेस क्या है, स्ट्रेन क्या है, ये पिछले वाले टॉपिक के अंदर, पिछले लेक्चर के अंदर जो हमने डिस्कस किया था।
कि स्ट्रेस वो फोर्स पर यूनिट एरिया होती है, वो फोर्स होती है जो कि यूनिट एरिया के ऊपर एक्ट कर रही होती है, जो कि इंटरनली जो है वो अराइज करती है आ, उन मॉलिक्यूल्स के अंदर जिसके ऊपर हम एक्सटर्नल फोर्स जो है वो लगा रहे होते हैं उसकी शेप को या उसकी लेंथ को जो है वो चेंज करने के लिए। स्ट्रेन हमने क्या पढ़ा कि जो भी चेंज उस ऑब्जेक्ट के अंदर आता है स्ट्रेस की वजह से, उसे हम लोग स्ट्रेन बोलते हैं। तो जितना ज़्यादा स्ट्रेस हम किसी बॉडी के ऊपर लगाएंगे, जितना ज़्यादा इस स्ट्रेस की, जितनी ज़्यादा इस स्ट्रेस की वैल्यू होगी, उतना ही ज़्यादा उस बॉडी के अंदर चेंज आएगा। और दूसरी डेफिनेशन के मुताबिक भी कि जो डिफॉर्मेशन होती है मटेरियल के अंदर इलास्टिक लिमिट के अंदर अंदर, इलास्टिक लिमिट से नीचे नीचे जो भी डिफॉर्मेशन या जो भी चेंज उस मटेरियल के अंदर आता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कि जितनी ज़्यादा फोर्स जो है वो उसके ऊपर लगाई जा रही है। फॉर एग्जांपल ये एक मटेरियल है तो लाजमी सी बात है इसके अंदर चेंज उतना ही ज़्यादा आएगा, चेंज इसके अंदर उतना ही ज़्यादा आएगा जितनी हम फोर्स बढ़ाएंगे। अगर हम फोर्स बढ़ा रहे हैं इसका मतलब स्ट्रेस जो है वो बढ़ रहा है, और स्ट्रेस बढ़ रहा है तो उसका मतलब जो स्ट्रेन है वो भी काफ़ी ज़्यादा आएगा। तो डिफॉर्मेशन जो बॉडी के अंदर आती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है अप्लाइड फोर्स के, जो हमने फोर्स अप्लाई की हुई है उसके। तो अगर ये चीज़ हो रही है, यानी कि फोर्स जो हम लोग अप्लाई कर रहे हैं उससे ज़्यादा स्ट्रेन जो है वो ज़्यादा डिफॉर्मेशन जो है इस बॉडी के अंदर आ रही है, तो हम क्या बोलते हैं कि ये जो मटेरियल है ये hooke's law को जो है वो फॉलो कर रहा है। लेकिन इस hooke's law की जो एक कंडीशन है वो ये है कि इलास्टिक लिमिट के अंदर अंदर जो है वो आ, ये वाला जो रिलेशन है ये एप्लीकेबल होता है, यानी कि जो डिफॉर्मेशन है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है फोर्स के इलास्टिक लिमिट के अंदर अंदर। इससे बाहर जाओगे तो ये लॉ जो है वो आ, वहाँ पे एप्लीकेबल नहीं होगा। इसको हम लोग एक ग्राफ से जो है वो समझते हैं जो कि रॉबर्ट हुक ने ही बेसिकली जो है वो बनाया था स्ट्रेन और स्ट्रेस के दरमियान। और ग्राफ में एक्स एक्सिस के ऊपर जो है वो हम स्ट्रेन की वैल्यू ले रहे हैं और वाई एक्सिस के ऊपर हम फॉर एग्जांपल स्ट्रेस की वैल्यू जो लेते हैं। अब अगर इसी hooke's law को इस ग्राफ की मदद से समझने की कोशिश करें तो हमें पता है कि जैसे जैसे हम स्ट्रेस की वैल्यू बढ़ाते जाएंगे स्ट्रेन की वैल्यू भी उतनी ज़्यादा बढ़ती जाएगी इलास्टिक लिमिट तक। तो फॉर एग्जांपल कि हमने स्ट्रेस की वैल्यू बढ़ाई और स्ट्रेन की वैल्यू जो वो मिलती गई इस पॉइंट तक। ये एक लीनियर या फिर एक स्ट्रेट लाइन मिलेगी हमें ग्राफ के ऊपर। क्यों स्ट्रेट लाइन जो होती है बेसिकली ये डायरेक्ट रिलेशन को शो कर रही होती है कि जितना ज़्यादा स्ट्रेस बढ़ाते जा रहे हैं, फॉर एग्जांपल इतना स्ट्रेस किया तो इतना स्ट्रेन आया, इतना स्ट्रेस किया तो इतना स्ट्रेन आया, यानी कि बिल्कुल यूनिफॉर्मली चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, चलता जा रहा है। फिर इस पॉइंट के बाद चूँकि इलास्टिक लिमिट है, एक इस तरह का हमें ग्राफ मिलता है या फिर इस तरह का जो है वो कर्व मिलता है, और ये जो होती है, ये वाला जो पॉइंट होता है ये इलास्टिक लिमिट होती है।
इलास्टिक लिमिट। और यहाँ तक जो है वो बॉडी, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है बॉडी इलास्टिसिटी की प्रॉपर्टी जो है वो शो करती है, इलास्टिसिटी की प्रॉपर्टी शो करती है यहाँ से यहाँ तक। इसके बाद जो होता है वो प्लास्टिक रीजन शुरू हो जाता है। और फिर ये एक ऐसा पॉइंट आता है जिसे हम ब्रेकिंग पॉइंट कहते हैं। ये जो होता है वो ब्रेकिंग पॉइंट होता है, यानी कि इस पॉइंट पे आके जो चीज़ है वो टूट जाती है। और यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है ये इलास्टिक, अ, रीजन है, यानी कि इलास्टिसिटी शो करती है, जो मटेरियल होता है वो हमारा इलास्टिसिटी शो करता है। ये जो पॉइंट होता है ये इलास्टिक लिमिट होता है। तो जो hooke's law है वो यहाँ से लेकर यहाँ तक एप्लीकेबल है। मतलब ये कि शुरू शुरू में क्या हो रहा होगा कि जैसे जैसे हम लोग स्ट्रेस की वैल्यू बढ़ाते जा रहे हैं, आ, उसी तरह जो स्ट्रेन है हमारा बढ़ता जा रहा है यूनिफॉर्मली। जितनी वैल्यू स्ट्रेस की बढ़ा रहे हैं उतनी जो है वो स्ट्रेन की भी बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। और एक पॉइंट जो है वो ये वाला जब आता है, जब इलास्टिक लिमिट तक वो बॉडी पहुंच जाती है, इलास्टिक लिमिट हमने पढ़ी थी कि वो पॉइंट होता है या फिर वो मैक्सिमम वैल्यू होती है स्ट्रेस की कि जिसके बाद जो ऑब्जेक्ट है या जो मटेरियल है वो इलास्टिसिटी की प्रॉपर्टी जो है वो खो देता है, मतलब इलास्टिसिटी की प्रॉपर्टी शो नहीं कर पाता। इससे नीचे नीचे जो है वो जो मटेरियल होता है वो इलास्टिसिटी की प्रॉपर्टी शो करता है। इलास्टिसिटी की प्रॉपर्टी शो करने का मतलब ये है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक, यानी कि इस लिमिट से नीचे नीचे तक अगर हम लोग स्ट्रेस हटाएंगे या डिफॉर्मिंग फोर्स जो है वो हटाएंगे तो जो ऑब्जेक्ट है या जो मटेरियल है वो अपनी ओरिजिनल, आ, शेप को, ओरिजिनल लेंथ को या ओरिजिनल वॉल्यूम को जो है वो वापसी, आ, ले लेगा, या मतलब उसके अंदर वापसी चला जाएगा। लेकिन इस पॉइंट के बाद अगर हमने स्ट्रेस की वैल्यू बढ़ाई, स्ट्रेस की वैल्यू बढ़ाई जो कि इस, इस ग्राफ से भी हमें पता लग रहा है कि यहाँ से यहाँ तक तो यूनिफॉर्म था, स्ट्रेस की वैल्यू भी बढ़ती जा रही थी, स्ट्रेन की वैल्यू भी बढ़ती जा रही थी, लेकिन इस पॉइंट के बाद क्या हुआ, स्ट्रेस की वैल्यू जो है वो कांस्टेंट हो गई, यानी कि थोड़ा सा भी स्ट्रेस अगर बढ़ाया तो स्ट्रेन उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा प्रोड्यूस हो जाएगा, यानी कि वो प्लास्टिक रीजन के अंदर चला जाएगा। यहाँ से लेकर यहाँ तक जितना भी स्ट्रेस हम लोग इसके ऊपर लगाएंगे वो उसके अंदर परमानेंट चेंज लेके आ जाएगा, यानी कि वो दोबारा अपनी ओरिजिनल शेप के अंदर वापस नहीं आ सकता। और एक पॉइंट ऐसा आएगा कि वो पॉइंट ब्रेक हो जाएगा, फिर वो जो चीज़ है मटेरियल वो ब्रेक हो जाएगा। तो ये जो hooke's law है ये हमें यही बताता है कि for an any elastic body या फिर इलास्टिक लिमिट के अंदर अंदर जो है ये hooke's law अप्लाई होता है। स्ट्रेस जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है स्ट्रेन के, और उसके बाद क्या होता है कि फिर स्ट्रेस और स्ट्रेन डायरेक्ट, डायरेक्ट नहीं रहते बल्कि चेंज हो जाते हैं, और यानी कि hooke's law जो है वो अप्लाई नहीं होता। तो अगर इसी ग्राफ को हम इस स्केल से दोबारा से समझने की कोशिश करें तो फॉर एग्ज़ाम्पल कि ये मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है और इसके ऊपर मैं स्ट्रेस की वैल्यू बढ़ा रहा हूँ। स्ट्रेस की वैल्यू मैंने लगाई और hooke's law हमें क्या बता रहा है कि for an any elastic body, ये हमारे पास एक इलास्टिक बॉडी है। इलास्टिक बॉडी का मतलब कि इसके ऊपर हम डिफॉर्मिंग फोर्स लगाएंगे या स्ट्रेस लगाएंगे और उसके रिमूवल पे या उस फोर्स को जब हटाएंगे तो ये ओरिजिनल शेप के अंदर वापसी आ जाएगा। तो ये एक इलास्टिक बॉडी है। तो for an any elastic body stress is directly proportional to strain, जो कि हमें यहाँ पे दिख भी रहा है कि स्ट्रेस जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है स्ट्रेन के, लेकिन इलास्टिक लिमिट तक। तो अगर मैं इस स्केल के ऊपर या इस इलास्टिक बॉडी के ऊपर स्ट्रेस लगाऊं तो इसके अंदर स्ट्रेन आएगा। ये अभी बिल्कुल अपने ओरिजिनल शेप के अंदर है। स्ट्रेस की वैल्यू जैसे जैसे बढ़ाता जाऊंगा स्ट्रेन भी वैसे वैसे बढ़ता जाएगा, यानी कि जो इसके अंदर कर्व आ रहा है वैसे वैसे वो बढ़ता जाएगा। और फॉर एग्जांपल कि ये जो है ये इसकी लिमिट है, ये इलास्टिक लिमिट है। अगर इसके बाद मैंने थोड़ा सा भी स्ट्रेस की वैल्यू बढ़ाई, जो कि ये लिमिट आ रही है, ये जो लिमिट आ रही है, फॉर एग्जांपल कि ये इस पॉइंट के ऊपर जाके आ गई। अब इसके बाद मैंने थोड़ी सी भी अगर स्ट्रेस की वैल्यू बढ़ाई तो ये प्लास्टिक रीजन के अंदर चला जाएगा, मतलब ये टेढ़ा हो जाएगा। और फिर मैं जब ये फोर्स हटाऊंगा तो ये वापसी अपनी ओरिजिनल शेप के अंदर वापसी नहीं आ पाएगा, मतलब ऐसे ही टेढ़ा ही रहेगा। और अगर और बढ़ाता गया बढ़ाता गया बढ़ाता गया फोर्स तो एक ऐसा पॉइंट आएगा कि जिस पे ये ऑब्जेक्ट ब्रेक हो जाएगा। तो ये हमारे पास इसका ग्राफ बना हुआ है, जिसके अंदर यहाँ से यहाँ तक जो है वो आ, हमें बता रहा है कि hooke's law जो है वो यहाँ से यहाँ तक अप्लाई होता है, जो कि हमें स्ट्रेट लाइन के अंदर मिल रहा है। इसके बाद जो प्लास्टिक reason शुरू हो जाता है और एक पॉइंट पे जो मटेरियल है, जो ऑब्जेक्ट है, वो ब्रेक हो जाता है। तो <clears throat> ये हमारे पास hooke's law था। और अगर इस hooke's law के अंदर ये जो हमें पता है कि ये जो प्रोपोर्शनल का साइन होता है, अगर इसको हटाएं तो स्ट्रेस इज इक्वल्स टू, इस प्रोपोर्शनल का साइन हटता है तो एक इज इक्वल टू और एक कांस्टेंट आता है और साथ में स्ट्रेन। तो ये हमारे पास जो है वो फाइनल एक एक्सप्रेशन है hooke's law की, जो कि हमें ये बता रही है कि स्ट्रेस जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है स्ट्रेन के, और साथ में एक कांस्टेंट भी आएगा। और ये कांस्टेंट जो है वो डिपेंड करता है कि हम स्ट्रेस कौन सा यूज़ कर रहे हैं और स्ट्रेन कौन सा यूज़ कर रहे हैं। स्ट्रेस की भी काफ़ी सारी टाइप्स हैं और स्ट्रेन की भी काफ़ी सारी टाइप्स हैं। स्ट्रेन की हमने एक टाइप जो है वो पिछली वीडियो के अंदर पढ़ी थी, जो कि लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन थी। और अगर यहाँ पे स्ट्रेस की जो टाइप है वो हम लोग टेंसाइल स्ट्रेस यूज़ करें, टेंसाइल स्ट्रेस अगर यूज़ करें और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन यूज़ करें, तो ये जो कांस्टेंट है ये हमारे पास YOUNG'S MUDULUS कहलाता है, जो कि अभी हम लोग आगे पढ़ने जा रहे हैं। तो ये हमारे पास hooke's law था, जो कि मैं ये बता रहा था कि इलास्टिक लिमिट के अंदर अंदर या इलास्टिक बॉडी जो है वो इलास्टिक लिमिट के अंदर अंदर जो उसके ऊपर स्ट्रेस लगाया जाता है या फिर उसके ऊपर जो स्ट्रेस अप्लाई करते हैं हम लोग, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है उसके स्ट्रेन के, उसके अंदर कितना स्ट्रेन आ रहा है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो ये सिंपल सा hooke's law था। अब बढ़ते हैं इसके एक कांस्टेंट की तरफ जो कि हमारे पास YOUNG'S MODULUS है। वैसे अगर हम स्ट्रेस की वैल्यू चेंज करें और स्ट्रेन भी जो है वो चेंज करें तो ये कांस्टेंट भी चेंज हो जाएगा, लेकिन अगर टेंसाइल स्ट्रेस इस्तेमाल करें और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन इस्तेमाल करें तो जो कांस्टेंट आएगा यहाँ पे वो YOUNG'S MODULUS कहलाएगा। तो उसकी तरफ बढ़ते हैं और उसको देखते हैं कि वो क्या है। और इसकी डेफिनेशन क्या है कि the ratio of elasticity. तो जो हमने पीछे एक एक्सप्रेशन बनाई थी hooke's law से कि स्ट्रेस जो है वो इक्वल है कांस्टेंट और स्ट्रेन के, तो अगर ये स्ट्रेन इज इक्वल टू के इस तरफ आए तो यहाँ के स्ट्रेस से डिवाइड हो जाएगा, तो हमारे पास वैल्यू आएगी constant equals to stress upon में स्ट्रेन। और अगर जो ये स्ट्रेन है ये हम लोग लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन यूज़ करें और जो स्ट्रेस है ये टेंसाइल स्ट्रेस यूज़ करें तो जो ये कांस्टेंट है ये हमारे पास YOUNG'S MODULUS कहलाता है। और यही चीज़ इसकी डेफिनेशन के अंदर भी लिखी हुई है कि the ratio of stress to the longitudinal strain is called YOUNG'S MODULUS. के ऊपर अगर स्ट्रेस हो यानी कि टेंसाइल स्ट्रेस हो और नीचे जो है वो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन हो तो हमारे पास जो कांस्टेंट होता है वो YOUNG'S MODULUS कहलाता है और इसको हम लोग डिनोट जो है वो कैपिटल वाई से करते हैं। तो स्ट्रेस और अपॉन में लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन, ये हमारे पास जो है वो YOUNG'S MODULUS कहलाता है। और YOUNG'S MODULUS बेसिकली हमें किस चीज़ की इंफॉर्मेशन दे रहा होता है, ये हमें ये क्या चीज़ बता रहा होता है, ये हमें ये बता रहा होता है, ये इंफॉर्मेशन दे रहा होता है कि जो मटेरियल है उसकी स्टिफनेस कितनी ज़्यादा है, वो कितना ज़्यादा सख्त है। बेसिकली अगर इस रेशो को हम लोग गौर से देखें तो ये रेशो में ये बता रहा है कि एक यूनिट लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन किसी ऑब्जेक्ट, किसी मटेरियल के अंदर लाने के लिए कितना ज़्यादा स्ट्रेस जो है वो चाहिए, क्योंकि लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन जो है वो डिनोमिनेटर के अंदर है और स्ट्रेस जो है वो ऊपर न्यूमरेटर के अंदर है। तो इसका मतलब ये हुआ कि एक यूनिट स्ट्रेन किसी मटेरियल के अंदर लाने के लिए स्ट्रेस कितना ज़्यादा रिक्वायर्ड है, स्ट्रेस की कितनी वैल्यू रिक्वायर्ड है किसी एक मटेरियल के अंदर यूनिट स्ट्रेन लाने के लिए। और इसकी वैल्यू बेसिकली क्योंकि ये कांस्टेंट है तो हर मटेरियल की अपनी अपनी वैल्यू होती है, जिसे हम लोग YOUNG'S MODULUS of elasticity बोलते हैं। फॉर एग्जांपल कि स्टील है तो स्टील की अपनी एक वैल्यू होगी YOUNG'S MUDULUS की, इसी तरह रबड़ की अलग होगी, एल्यूमिनियम की अलग होगी, ब्रास की अलग होगी। हर मटेरियल की अपनी अपनी YOUNG'S MUDULUS की वैल्यू होती है, जो कि हमें ये इन्फॉर्मेशन दे रही होती है कि कोई ऑब्जेक्ट कितना ज़्यादा सख्त है। मतलब ये कि YOUNG'S MUDULUS की वैल्यू जितनी ज़्यादा बड़ी होगी किसी ऑब्जेक्ट के लिए या किसी मटेरियल के लिए, तो वो उतना ही ज़्यादा सख्त होगा, मतलब उसके अंदर चेंज लाना उतना ही ज़्यादा मुश्किल होगा। ओके, फॉर एग्जांपल कि हम दो ऑब्जेक्ट्स की जो है वो एग्जांपल लेते हैं, एक स्टील है और एक जो है वो रबड़ है। तो हमें पता है कि जो स्टील की वैल्यू है वो है 20 एक्सपोनेंट 10 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, और जो रबड़ की वैल्यू है वो है 14 एक्सपोनेंट 4 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। तो ये हमारे पास दो वैल्यूज़ हैं YOUNG'S MUDULUS की, जो कि देखने से ही पता लग रही है कि स्टील की काफ़ी ज़्यादा जो है वो बड़ी है और रबड़ की जो है वो काफ़ी ज़्यादा छोटी है। तो ये हमें क्या इन्फॉर्मेशन दे रही है कि जो स्टील है उसके अंदर एक यूनिट लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन लाने के लिए काफ़ी ज़्यादा जो स्ट्रेस है वो रिक्वायर्ड है, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस रिक्वायर्ड है। तो मतलब ये जो है ये ज़्यादा इलास्टिक है, मतलब इसके अंदर जो चेंज या जो स्ट्रेन लेके आना है वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, आ, मतलब काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस जो है वो लगेगा इसके अंदर चेंज लाने के लिए। इसी तरह रबड़ की जो है इसके मुकाबले में कम है, तो इसका मतलब ये हुआ कि इसके अंदर एक यूनिट लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन यानी कि उतना ही स्ट्रेन लाने के लिए स्ट्रेस जो है वो इसके मुकाबले में काफ़ी कम लगेगा। तो मतलब ये जो ऑब्जेक्ट हुआ ये ज़्यादा इलास्टिक हुआ और ये जो हुआ ये कम इलास्टिक हुआ। इलास्टिक होना किसी मटेरियल का इस पर डिपेंड नहीं करता कि वो कितना ज़्यादा स्ट्रेच हो रहा है। मतलब हम daily life के अंदर तो ये देखते हैं ना कि जो चीज़ ज़्यादा जो है वो स्ट्रेच हो रही है तो हम बोलते हैं कि ये ज़्यादा इलास्टिक है, लेकिन यहाँ पे वो ऑब्जेक्ट ज़्यादा इलास्टिक होता है जिसके अंदर स्ट्रेन लेके आने के लिए या चेंज लेके आने के लिए या उसको डिफॉर्म करने के लिए ज़्यादा स्ट्रेस रिक्वायर्ड हो। जिस ऑब्जेक्ट को डिफॉर्म करने के लिए या फिर उसके अंदर स्ट्रेन लाने के लिए ज़्यादा स्ट्रेस रिक्वायर्ड होगा वो ऑब्जेक्ट ज़्यादा जो है वो इलास्टिक होगा। तो इसलिए जो रबड़ है वो कम इलास्टिक है और जो स्टील है वो ज़्यादा इलास्टिक है। तो जैसा कि हमने बात की थी कि जो YOUNG'S MUDULUS की वैल्यू होती है, जो कि ये है, ये हमें ये बताती है कि कोई ऑब्जेक्ट कितना ज़्यादा सख्त है। तो इसकी वैल्यू जितनी ज़्यादा होगी वो ऑब्जेक्ट उतना ज़्यादा सख्त होगा। उतना ज़्यादा सख्त होने का मतलब ये है कि उसको, उसको डिफॉर्म करने के लिए, उसके अंदर स्ट्रेन लाने के लिए हमें उतना ज़्यादा स्ट्रेस रिक्वायर्ड होगा। अब फॉर एग्जांपल जो ये हमने स्ट्रेस की और स्ट्रेन की वैल्यूज़ पढ़ी थी, अगर इसको शॉर्ट में लिखें तो यहाँ पे YOUNG'S MUDULUS आएगा सिग्मा, जो कि स्ट्रेस के लिए यूज़ करते हैं हम लोग, और एप्सिलॉन नॉट जो कि हम लोग लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन के लिए यूज़ करते हैं। और ये इन दोनों दोनों की वैल्यूज़ जो हैं वो हमने पिछले ही लेक्चर के अंदर पढ़ी थी कि सिग्मा जो है वो इक्वल होता है फोर्स अपॉन एरिया के, और जो एप्सिलॉन नॉट होता है यानी कि जो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन होता है वो इक्वल होता है change in length upon original length. तो अगर इन दोनों की वैल्यूज़ अगर इन दोनों की वैल्यूज़ हम इस इक्वेशन नंबर वन के अंदर डालें तो इक्वेशन नंबर वन क्या बनेगी? Young's modulus is equals to sigma की value force upon area divided by epsilon naught की value delta L upon capital L यानी कि ओरिजिनल लेंथ। अब अगर इस चीज़ को मैं यूँ लिखूँ कि जो यंग मॉडुलस है वो इक्वल है force upon area divided by change in length upon original length या फिर कैपिटल एल, तो इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूँ क्योंकि हमें पता है कि वैसे भी अगर देखें तो ये जो पूरी चीज़ है ये इससे डिवाइड हो रही है, तो मैंने इसको एक लाइन के अंदर लिख लिया कि फोर्स अपॉन एरिया जो है वो डिवाइड हो रहा है इसके अंदर। अब यहाँ पे मैथमेटिक्स का एक रूल जो है वो लग रहा है, और वो रूल क्या है कि जब हम ये डिवाइड का साइन हटा के मल्टीप्लाई का साइन लगाते हैं तो ये वाली जो पूरी इसके सामने टर्म होती है ये उलट जाती है, अपॉन में चली जाती है। ये मैथमेटिक्स का एक रूल है। तो फोर्स अपॉन एरिया, अगर इस डिवाइड को हम लोग मल्टीप्लाई में चेंज करें तो जो अगली वाली इसकी टर्म होगी ये उलट जाएगी, एल अपॉन कैपिटल एल। अब अगर इनको आपस में मल्टीप्लाई कर दें तो फाइनल जो फार्मूला हमारे पास YOUNG'S MODULUS का बनेगा आ, वो बनेगा force multiplied by original length यानी कि कैपिटल एल और नीचे area multiply by change in length. तो ये हमारे पास फाइनल वैल्यू है, ये फाइनल हमारे पास फार्मूला है YOUNG'S MODULUS का, जो कि है force multiply by capital L और area multiply by change in length upon के अंदर यानी कि डिवीजन के अंदर। इसकी जो यूनिट होगी, यूनिट क्या होगी, अगर इसकी यूनिट लिखें जो कि हमने अभी पीछे देखी भी थी, जो कि स्टील की थी, स्टील की यहाँ पे ट्वेंटी एक्सपोनेंट टेन और साथ में न्यूटन अपॉन मीटर स्क्वायर लिखी हुई थी। तो न्यूटन अपॉन मीटर स्क्वायर इसकी यूनिट कैसे आई, आ, वो यहाँ पे हम लोग देखते हैं। यूनिट जो है वो अगर इसकी लिखें फोर्स की, तो फोर्स की यूनिट न्यूटन मल्टीप्लाई बाय लेंथ की यूनिट मीटर अपॉन में एरिया की जो यूनिट है वो मीटर स्क्वायर है, और साथ में एक और लेंथ है यानी कि चेंज इन लेंथ है तो वो भी मीटर के अंदर ही मेजर होगा। तो इस मीटर से जो ये मीटर कैंसिल हो जाएगा, तो YOUNG'S MODULUS की जो फाइनल यूनिट बनेगी वो बनेगी न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, जो कि यहाँ पे लिखी हुई थी। तो ये इसका फाइनल फार्मूला है YOUNG'S MODULUS को फाइंड करने का। और कैसे फाइंड करते हैं, फॉर एग्जांपल ये हमारे पास एक मटेरियल है, एक ऑब्जेक्ट है, तो फॉर एग्जांपल ये जो है वो इसका एरिया होगा और इसके ऊपर जो टेंसाइल स्ट्रेस लग रही है या फिर जो फोर्स लग रही है वो फॉर एग्जांपल ये लग रही है इस डायरेक्शन में, और इसके अंदर जो चेंज आया है वो इतना आया है, इसको चेंज इन लेंथ बोल दो। और इसकी जो ओरिजिनल लेंथ थी, ओरिजिनल लेंथ जो थी वो यहाँ से लेकर यहाँ तक थी। तो इन सब चीज़ों को इस फार्मूले के अंदर डालो, इस फार्मूले के अंदर डालो तो हमारे पास जो है वो YOUNG'S MODULUS की वैल्यू आ जाती है। तो ये था हमारे पास YOUNG'S MODULUS, जो कि hooke's law का एक कांस्टेंट था, जो कि टेंसाइल स्ट्रेस और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन यूज़ करते हुए आ, आता है YOUNG'S MODULUS। और ये हमें इंफॉर्मेशन दे रहा होता है कि कोई ऑब्जेक्ट कितना ज़्यादा सख्त है, उसकी स्टिफनेस कितनी है। आ, इसकी वैल्यू जितनी ज़्यादा बड़ी होगी, आ, इसका मतलब ये होगा कि वो ऑब्जेक्ट जो है उतना ज़्यादा सख्त है। उतना ज़्यादा सख्त होने का मतलब ये है कि unit strain, unit longitudinal strain उसके अंदर लाने के लिए हमें जो है ज़्यादा स्ट्रेस रिक्वायर्ड है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।